इस वीडियो में हम obelia के बारे में पढ़ेंगे। Obelia सिलेंट्रेटा फाइलम से बिलोंग करता है और इसका क्लास होता है हाइड्रोजोआ। मेनली obelia की हम जेनिकुलाटा स्पीशीज़ के बारे में पढ़ते हैं और हर जगह एग्जाम में या नेट के पेपर में, आपके bsc के सिलेबस में या TGT PGT में हर जगह मेनली obelia जेनिकुलाटा के बारे में ही पूछा जाता है। इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर बात करें तो ये कॉस्मोपॉलिटन होता है, मतलब बहुत ही ईजिली ये आइडेंटिफाई किया जा सकता है मेरीन एरियाज़ में। Medusa stage of Obelia species common in coastal and offshore plankton around the world. Means world में जितने भी कोस्टल एरियाज़ होते हैं वहाँ पे obelia की जो मेड्यूसा स्टेज होती है वो बहुत ही आसानी से पाई जाती है। अब obelia की ये जो मेड्यूसा स्टेज है, इसी तरह से पॉलिप स्टेज भी होती है। अभी हम obelia की स्टेजेस को भी पढ़ेंगे। सेकेंड थिंग पढ़ते हैं इसका हैबिट एंड Habitat. ये सेडेंट्री होता है। सेडेंट्री मतलब एक जगह पे फिक्स होता है, ये मूव नहीं करता, ठीक है। सेसाइल होते हैं ये obelia, एक ही जगह पे स्थिर रहते हैं और कॉलोनियल फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी आपको सेपरेटली एक एक obelia देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको कॉलोनी में देखने को मिलेंगे, यानी एक साथ ही होते हैं ग्रुप में, कॉलोनी में। Now second क्या है, found up to depth of 80 metre. और ये जो मेरीन एरियाज़ में, शीज़ में, ओशियंस में, जहाँ भी खारा पानी होता है वहाँ पे ये पाए जाते हैं और 80 मीटर के डेप्थ में ये पाए जाएंगे। It occurs in both asexual and sexual form. ये जो obelia है हमारा ऑर्गेनिज्म, ये एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों ही फॉर्म में पाया जाता है। अभी हम आगे समझते हैं कि कौन सा फॉर्म आपका एसेक्सुअल है और कौन सा सेक्सुअल है। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि ये जो obelia है आपका, ये अटैच रहता है किसी न किसी सबस्ट्रैटम से। सबस्ट्रैटम यानी कोई भी ऐसी चीज़ जिससे ये आगे ग्रो करेगा और ये यहीं पे अटैच रहेगा। क्योंकि ये मूव नहीं करते हैं, ये सेसाइल होते हैं यानी सेडेंट्री होती हैं, एक ही जगह पे फिक्स रहते हैं, तो इनको कोई सबस्ट्रेटम चाहिए होता है। वो सबस्ट्रेटम कोई रॉक हो सकता है, किसी पत्थर से ये अटैच रहेंगे, या फिर कोई स्टोन होगा छोटा बड़ा, या कोई वुड का पीस हो सकता है, लकड़ी का अगर कोई पीस वगैरह है, या लेमिनेरिया जो होता है ब्राउन एल्गी पाई जाएगी जगह सी में, ओशियन में कहीं भी, तो वहाँ पे ये उससे अटैच रहता है। ये कोई भी एसोसिएशन में वहाँ पर नहीं होता। जैसे बहुत सारे आपने लाइकन के बारे में भी पढ़ा होगा, वो सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, बट यहाँ पर आप कोई भी एसोसिएशन नहीं पढ़ेंगे। यानी ये जो obelia ऑर्गेनिज्म है ये कोई भी एसोसिएशन नहीं करता किसी के साथ, बट एज अ सबस्ट्रैटम ये यूज़ करता है। कोई भी ऑब्जेक्ट होगा, जैसे लकड़ी का कोई पीस है या कोई एल्गी है, ठीक है, जैसे रॉक है, तो उसके ऊपर ये लग के अपनी पूरी लाइफ साइकिल वहाँ पे कंप्लीट करेगा। मूव नहीं करता, सेडेंट्री होता है, सेसाइल होता है और सबस्ट्रैटम से अटैच रहता है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Also known as sea fern, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उसमें पूछा भी जाता है कि obelia को और किस नाम से जानते हैं, तो सी फर नाम से हम इसे जानते हैं। It consist of vertical branching stem अब देखिए जो हमारा obelia ऑर्गेनिज्म है इसको एक ट्री के जैसा सी सिंबलाइज किया गया है, एक ट्री के जैसा। ट्री के जैसा सिंबलाइज क्यों किया गया है? क्योंकि इसमें भी एक वर्टिकल ब्रांच होती है जो कि स्टेम का काम करती है और एक हॉरिजॉन्टल ब्रांच होती है जो कि एज अ रूट काम करती है। इसी वजह से इसको एज अ ट्री सिंबलाइज किया गया है। अब यहाँ पे जो वर्टिकल ब्रांच होती है जो स्टेम जैसी होती है, स्टेम का वर्क करती है, वो हाइड्रोक्यूलाई होती है और जो रूट होती है, रूट जैसी ब्रांचेज होती हैं, उन्हें हम हाइड्रोराइजा कहते हैं। ये जो चीज़ें हैं अभी अभी आपको डायग्राम के माध्यम से क्लियर हो जाएंगी। अभी इस स्लाइड के बाद हम डायग्राम्स को भी देखेंगे। Each hydroculi branches in a alternate manner, जैसे इधर एक अगर आपका obelia है तो इसी तरह से अल्टरनेट मैनर में आपकी सारी ब्रांचेस अराइज होती हैं। उसके बाद क्या है, third point, the ultimate branch terminates in a nutritive zooid called polyp और हाइड्रैंथ। इसी तरह से ब्रांचेस टर्मिनेट होती रहती हैं आगे और जो फाइनल टर्मिनेट होती है अल्टीमेट ब्रांच, वहाँ पे एक स्ट्रक्चर डेवलप होता है जिसे हम न्यूट्रिटिव जूऑइड कहते हैं या जिसे हम पॉलिप कहते हैं और हाइड्रैंथ कहते हैं। ये सब चीज़ें आप सिर्फ समझते जाइए, ठीक है, पेशेंस रखिए। अभी जब आप डायग्राम को देखेंगे तो ये सभी चीज़ें, सभी पॉइंट आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा। In the older polyp, cylindrical reproductive zooid are placed which is known as blastostyle or gonangium. अब क्या होता है, जैसे पॉलिप बनते गए, एक ब्रांच पे दूसरा पॉलिप बना, फिर दूसरा पॉलिप बना, तो दो पॉलिप के बीच में या जो ओल्डर पॉलिप होते चले जाते हैं, ऊपर तो यंगर पॉलिप है लेकिन नीचे जो हमारे ओल्डर पॉलिप होते हैं उनके बीच में, यानी एक्सियल पोजीशन पे, यहाँ पे एक्सियल वर्ड नहीं लिखा हुआ है बट अगर आप किसी अच्छी बुक से पढ़ेंगे रेफरेंस लेके तो आपको ये पता लगेगा कि पॉलिप की जो ब्रांचेज होती हैं उनमें एक्सियल पोजीशन पे एक स्ट्रक्चर डेवलप होने लगता है जिसे हम ब्लास्टोस्टाइल कहते हैं या गोनैंजियम कहते हैं। इसका भी आगे रोल है, अभी हम समझेंगे, और इसे रिप्रोडक्टिव जोइड कहते हैं। मैंने आपको बताया था ये जो पॉलिप डेवलप हो रहे हैं ये हमारे न्यूट्रिटिव जोइड हैं। न्यूट्रिटिव जोइड मतलब इनका पूरा काम फंक्शन न्यूट्रिशन में है, ये कोई भी रिप्रोडक्शन के वर्क में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो जो ब्लास्टोस्टाइल डेवलप हुआ है ये रिप्रोडक्टिव जोइड है। आगे देखते हैं obelia कॉलोनीज डाइमॉर्फिक। यहाँ तक obelia की जो कॉलोनी है वो डाइमॉर्फिक हो जाती है। अगर आपको इन जनरल अगर कोई पूछता है तो आपको ध्यान रखना है कि obelia की जो कॉलोनी है वो ट्राइमॉर्फिक होती है। ट्राइमॉर्फिक मतलब तीन तरीके से ही अपनी Morphology को ये दिखाता है, ठीक है। तो तीन Morphology अभी आप देखेंगे। फिर when blastostyle develop into a saucer shape body called medusa.
अब जो मैंने आपको बताया कि यहाँ एक ब्रांच है, पॉलिप है, ये दूसरी ब्रांच है, पॉलिप है, और यहाँ पे एक्सियल पे एक स्ट्रक्चर डेवलप होगा जिसे हम ब्लास्टोस्टाइल कहेंगे। उस ब्लास्टोस्टाइल के अंदर एक बॉडी डेवलप होने लगती है, सॉसर शेप की बॉडी है जिसे आप कह सकते हैं अम्ब्रेला शेप की बॉडी इसमें डेवलप होने लगती है, जिसे हम मेड्यूसा कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ब्लास्टोस्टाइल के अंदर ही मेड्यूसा डेवलप होता है और अभी तक ये डाईमॉर्फिक कॉलोनी थी जो वो ट्राईमॉर्फिक बन जाएगी, क्योंकि यहाँ पे तीन तरह के आपने फॉर्म देख लिए। पहला फॉर्म क्या था? पॉलिप था। पॉलिप मैंने आपको बताया अल्टरनेट ब्रांचेस में निकलते हैं, ये अल्टरनेट ब्रांचेस में आपके पॉलिप हैं, और जो ओल्डर पॉलिप होते हैं यानी ऊपर आपके यंगर पॉलिप आगे ग्रो हो रहे होंगे, लेकिन जो ओल्डर पॉलिप्स होते हैं यानी जो ओल्डर हाइड्रैंथ होते हैं, पॉलिप को हम हाइड्रैंथ भी कह सकते हैं, वहाँ पे एक्सियल पोजीशन पे एक स्ट्रक्चर डेवलप होगा जिसे हम ब्लास्टोस्टाइल कहेंगे, और ब्लास्टोस्टाइल के अंदर ही सॉसर शेप्ड का मेड्यूसा डेवलप होगा। अभी तक जहाँ पे सिर्फ आपका पॉलिप डेवलप हो रहा था, ब्लास्टोस्टाइल डेवलप हो रहा था, तो ये डाईमॉर्फिक कॉलोनी थी, लेकिन ब्लास्टोस्टाइल के अंदर जैसे ही आपका मेड्यूसा डेवलप हो जाता है तो आपकी कॉलोनी ट्राईमॉर्फिक हो जाएगी। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब एक एक स्ट्रक्चर के बारे में भी पढ़ लेते हैं। जैसे पॉलिप को हम हाइड्रैंथ भी कहते हैं और न्यूट्रिटिव जोइड भी कहते हैं, क्योंकि इसका रोल फंक्शन न्यूट्रिशन में होता है। ऑल्सो नोन एज गैस्ट्रोजोइड और ट्रोफोजोइड, ठीक है। ट्रोफो यानी न्यूट्रिशन से इसका रिले-, है ना रिलेशन, इस वजह से ट्रोफोजोइड कहते हैं। उसके बाद देखते हैं क्या है, radial symmetry and cylindrical in shape. जो पॉलिप है हमारा उसमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है और सिलेंड्रिकल होता है ये शेप में। They are specialised for capture, ingestion and digestion of food. ये मेनली अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं फूड को कैप्चर करने में, इंजेस्ट करने में और प्रॉपरली डाइजेस्ट कराने में इनका रोल होता है, ठीक है ना। Basal end connected with the hollow stalk by with the hydrocaulus. Basal end जो होता है वो हाइड्रोकॉलस के माध्यम से अटैच होता है, यानी जो आपका वर्टिकल स्टेम है जो मैंने अभी आपको बताया था इसे कहते हैं हाइड्रोकॉलस, और आपकी जो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल होगी उसे आप कहेंगे हाइड्रोराइजा, ठीक है। ये दोनों ही चीज़ें अभी आपको डायग्राम में भी दिखेंगी। Then body wall composed of ectoderm, mesoglea and endoderm encloses a simple enteron that opens into the outside by the mouth situated at the free end of the hydranth. Hydranth यानी पॉलिप। तो अभी को आप स्पेशली मैं आपको पॉलिप का स्ट्रक्चर दिखाऊंगी। पॉलिप जो होता है वो आपका ऐसा सिलेंड्रिकल शेप का होता है। जो आपका पॉलिप होगा वो इस तरह का सिलेंड्रिकल शेप का होगा, इस तरह का सिलेंड्रिकल इसका माउथ होगा और ऐसे आपका पॉलिप होगा। तो वही बा, बात की जा रही है यहाँ पे कि इसका जो माउथ होता है वो एट the hypostome के एपेक्स पे होता है, ठीक है ना। ये जो आपका माउथ होगा, जैसे आपने ये पॉलिप को ड्रॉ किया, ठीक है, ये आपका एक पॉलिप है। तो पॉलिप में ये जो आगे वाला स्ट्रक्चर है ये यहाँ पे हाइपोस्टोम कहलाता है, आपको ध्यान रखना है। ये वाला जो एरिया है ये हाइपोस्टोम है। तो हाइपोस्टोम के एपेक्स पे यानी एकदम टॉप पे आपका माउथ सिचुएटेड होता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ कि हाइपोस्टोम के एपेक्स पे माउथ सिचुएटेड होता है और यही पोर होता है जहाँ से ओपन होता है ये आउटसाइड माउथ, ठीक है, ये जो लाइन लिखी हुई है। देन आगे देखते हैं, nematocytes are present only on the tentacles. अब टेंटिकल्स क्या है? हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे ये हमने पॉलिप अभी बनाया था तो इसी पॉलिप के ऊपर यहीं से माउथ से आपके टेंटिकल्स निकले हुए होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। तो ये जो निमेटोसिस्ट होते हैं या निमेटोसाइट्स जो होते हैं ये स्पेशल टाइप के सेल होते हैं जो कि सिर्फ कहाँ पाए जाते हैं, आपके टेंटिकल्स में पाए जाते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, आपको ध्यान रखना है निमेटोसिस्ट के बारे में, निमेटोसाइट्स के बारे में। Then tubular perisarc surrounding the coenosarc extend around the hydranth to form its conical protective covering known as hydrotheca. ये जो पॉइंट है आपको बहुत अच्छे समझने के लिए हम डायग्राम पे चलते हैं। बस आप ये लाइन याद रखिएगा कि पेरिसार्क जो होती है वो पूरी बॉडी को कवर करेगी, आपके सीनोसार्क को कवर करेगी, ठीक है, हाइड्रैंथ को यानी पॉलिप के सराउंडिंग को। उसके बाद एक कोनिकल प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाती है जिसे हम हाइड्रोथीका कहते हैं। ये हम डायग्राम में देख लेते हैं अभी। ये देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, ये वाला डायग्राम पहले आप देखिए, ये आपका पॉलिप है। पॉलिप के ऊपर हाइपोस्टोम के एपेक्स पे क्या प्रेजेंट है, माउथ है। ये पूरा स्ट्रक्चर क्या है, पॉलिप यानी हाइड्रैंथ है। ये जो आपको वर्टिकल स्टेम दिख रही है, वर्टिकल ब्रांच, जिसे हम हाइड्रोकोलाई कहते हैं, हाइड्रोकोलस कहते हैं, और जो नीचे वाला आपका वर्टिकल ब्रांच है इसे हम हाइड्रोराइजा कहते हैं, जो कि यही पार्ट हमारा सबस्ट्रेटम से अटैच रहता है। नेक्स्ट अब हम ये वाला डायग्राम देखते हैं। इस डायग्राम में आप ध्यान से देखेंगे तो ये हमारा पॉलिप है यानी हाइड्रैंथ है। पॉलिप की जो आउटर कवरिंग होती है इसे हम पेरिसार्क कहते हैं, या फिर इसे एक और नाम से जाना जाता है, हाइड्रोथीका कहते हैं इसे। ये पूरे पॉलिप को आपको कवर करता है, देख सकते हैं आप यहाँ से स्टार्ट हुआ है और ये पूरा नीचे तक है, ठीक है। तो ये पेरिसार्क पूरा पॉलिप को कवर करता है, जिसे हम हाइड्रोथीका भी कहते हैं। सेकेंड थिंग आप देखेंगे दूसरी लेयर जो है इसे हम कहते हैं सीनोसार्क, ठीक है ना। बाहर वाली लेयर को हम कहेंगे पेरिसार्क और अंदर वाली लेयर को हम कहेंगे सीनोसार्क। बीच में जो कैविटी प्रेजेंट है ये है हमारी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, या हम सीनोसार्कल कैविटी भी कहते हैं, क्योंकि इसकी जो सेकेंड वाली लाइनिंग है सेकेंड वाली जो लेयर है इसका नाम ही सीनोसार्क है, इस वजह से इस कैविटी को हम कहते हैं सीनोसार्कल कैविटी। आई होप आपको ये तीन पॉइंट आ गए होंगे, पेरिसार्क, सीनोसार्क और सीनोसार्कल कैविटी। ये आप समझ गए थे। ऊपर माउथ है हाइपोस्टोम के एपेक्स पे। इस पूरे डायग्राम में आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो आपके टेंटिकल्स होते हैं ये सॉलिड होते हैं, क्योंकि हर एक अब ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग पढ़ेंगे तो आपको ध्यान रखना है obelia के जो टेंटिकल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं। सेकेंड थिंग, अगर आप नीचे इसमें देखें तीनों लेयर्स के बाद जो पेरिसार्क होती है वो तो नीचे तक आती है, लेकिन जो सीनोसार्क वाली मेम्ब्रेन है वो सिर्फ यहीं तक होती है, वो नीचे तक आगे कैरी ऑन नहीं होती। आप डायग्राम में क्लियरली देख सकते हैं। सेकेंड थिंग, यहाँ पे जो आपको रिंग लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ये होते हैं पेरिसार्कल एन्युलाई या एन्युलस। ये आपको ध्यान रखने हैं कि पूरे ही पॉलिप के नीचे जगह अभी आप कोई अच्छा सा डायग्राम देखेंगे, गूगल का डायग्राम या किसी बुक का डायग्राम, तो भी वहाँ पे आप रिंग्स को आइडेंटिफाई कर पाएंगे, वहाँ रिंग्स बने हुए होंगे, उन रिंग्स को हम कहेंगे पेरिसार्कल एन्युलस और उनके अंदर जो कैविटी है वो पेरिसार्कल कैविटी हो जाएगी। ठीक, तो ये, अ, डायग्राम हमने समझ लिया और ये वाला डायग्राम हमने समझ लिया। फिर अपने नोट्स पे इस पे आ जाते हैं बुक में, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया हाइड्रोथीका। देन ब्लास्टोस्टाइल जो हमारा रिप्रोडक्टिव जोइड है जो एक्सियल पार्ट पे बनेगा, after hydrocanth fully develop it give rise to special zooid called blastostyle. Mouth tentacles are absent, ये आपको ध्यान रखना है। ब्लास्टोस्टाइल आपका बिल्कुल ऐसे होता है नॉर्मल सा, इसमें माउथ और टेंटिकल्स दोनों ही प्रेजेंट नहीं होते हैं। Distally closed and usually form flattened disc यहाँ पे पाई जाएगी। Reproduce asexually to give rise numerous birds called medusa. अब ये क्या करता है हमारा, ये खुद तो एसेक्सुअल फॉर्म में होता है, लेकिन ये एसेक्सुअली डिवाइड करेगा और बहुत सारे बर्ड्स यहाँ पे अराइज होंगे जिन्हें आगे चल के मेड्यूसा में डेवलप हो जाना है। मेड्यूसा क्या होता है, एक तरह का स्मॉल ट्रांसपेरेंट सॉलिटरी या फ्री स्विमिंग सॉसर शेप की बॉडी होती है। जोइड, यहाँ पे ये फ्री स्विमिंग जोइड होते हैं। आप अम्ब्रेला शेप के जोइड इन्हें देख सकते हैं, बुक में बने होंगे, अम्ब्रेला शेप के होते हैं। दीज आर रिप्रोडक्टिव जोइड और यहाँ पे ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, ये सेक्स सेल्स को फॉर्म करते हैं। तो बुक में obelia के बारे में इतना ही कंटेंट गिवन था, बट अब हम सेकेंड पार्ट में पढ़ेंगे obelia की लाइफ साइकिल कैसी होती है। पूरी लाइफ साइकिल जब आप समझेंगे तो आपको टोटल इस टॉपिक क्लियर हो जाएगा। जितनी चीज़ें अभी आपको समझनी थी, इसका हैबिट एंड हैबिटैट, इसकी एक्सटर्नल Morphology क्या है, ये सभी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। ये दोनों डायग्राम के माध्यम से भी आप क्लियर हो गया होगा आपको कहाँ कहाँ पे कौन सी लेयर कौन सी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। ये भी डायग्राम है, ये भी आप देख सकते हैं, अगर इसमें मच क्लियर होगा तो। हाँ, इसमें पेरिसार्क है, सीनोसार्क है, जो चीज़ें मैंने अभी एक्सप्लेन की वही चीज़ें इसमें गिवन है। नेक्स्ट वीडियो में हम लाइफ साइकिल पढ़ते हैं।